क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं तेरह अप्रैल का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। UPSC UPSC का EPFO और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन से संबंधित आज के जो हमारे important टॉपिक्स हैं वो हैं Odisha Itihaas. ठीक, ये अभी हिंदी में इसका वर्जन रिलीज़ किया गया है मोदी जी के द्वारा। पहले ये जो है जो उड़ीसा के पहले चीफ मिनिस्टर थे उनके द्वारा जो है उड़िया लैंग्वेज में और इंग्लिश में मौजूद थी, हिंदी में अब अभी लॉन्च किया गया है। काफ़ी important है, पॉलिटिकली समझेंगे क्या चीज़ है। शॉर्टेज ऑफ remdesivir, ये जो दवाई है ये आपका जो है रेप्लिकेशन से रोकती है कोविड वायरस को। ठीक, कोविड वायरस को अपने आप को मल्टीप्लाई होने से रोकती है, उसलिए अभी शॉर्टेज की हो गई क्योंकि केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। ठीक, कई स्थानिक प्रजातियां यानी कि endemic species जो किसी एक जोग्राफिकल लोकेशन में ही पाए जाते हैं, चाहे एनिमल हो चाहे प्लांट्स, तो वो extinct हो सकते हैं। क्यों? सिंपल सी बात है, क्लाइमेट चेंज की वजह से। जानेंगे सारे फैक्ट्स क्या क्या हैं। और एक बहुत ही ज़्यादा हिमा हिमाकत करी है अभी यूएसए ने। ठीक, Freedom of Navigation operation के नाम पर इन्होंने हमारे भारत के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में भारत से बिना पूछे जो है इन्होंने वहाँ पे अपना घूमे फिरे हैं ये economy एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में। ठीक, जानेंगे। अब नया नया एडमिनिस्ट्रेशन आया है तो थोड़ा बहुत अपनी वो दिखा रहा है मेरे ख्याल से। बहुत ही ज़्यादा important जो आज का महत्वपूर्ण दिवस है वो है जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। ठीक, जलियांवाला बाग मसाकर। ठीक, तो ये तेरह अप्रैल से संबंधित है। और आप लोगों को बता दें कि UPSC 2021 और EPFO 2020 का हमारा Complete Paid Group चल रहा है, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज़ मिलती है, स्टडी मटेरियल मिलता है, वन टू वन गाइडेंस मिलता है। इसके अलावा सिर्फ टेस्ट सीरीज़ भी आप ज्वाइन कर सकते हैं EPFO और UPSC के लिए। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन दो नंबर पर कॉल करिए, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero double six zero eight nine पर। ठीक, देखिए Odisha Itihaas, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने हिंदी ट्रांसलेशन Odisha Itihaas का अभी जो है रिलीज़ किया है, जो कि लिखा गया था हरे कृष्णा महताब जी के द्वारा। ठीक, इसका इंग्लिश और उड़िया वर्जन पहले से मौजूद था। हरे कृष्णा महताब जी जो है वो बॉर्न हुए थे 1899 में, ठीक, एक गरीब परिवार में, अगरपाड़ा विलेज बालासोर में। और ये इंस्पायर्ड है किस थे किससे, आइडियल्स ऑफ बाघ जतिन। ठीक, और इन्फ्लुएंस थे रामकृष्णा मिशन, वहीं अपना जो है विवेकानंद जी वाला। और काफ़ी यंग एज में ही जो है महताब जी ने फ्रीडम स्ट्रगल को ज्वाइन कर लिया था। महात्मा गांधी के साथ में कई डिस्ट्रिक्ट में जाते आते थे और स्टेट विजिट करते थे 1921-21 में, तब क्या चल रहा था? नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, ठीक। और ये पहले चीफ मिनिस्टर बने स्टेट उड़ीसा के 1946 से 1950 तक, और फिर 1956 में फिर से री इलेक्ट हुए थे। इनको जो है एक उपनाम भी दिया गया था उत्कल केसरी के नाम से, ठीक। ये important ध्यान रखना हो सकता है, ठीक है। हरिकृष्ण आपका मेहताब, और उन्होंने भुवनेश्वर को कैपिटल बनवाया था, साथ ही साथ जो है secretariat building, Raj Bhavan, assembly building, इन सबको बनवाने में इनका बड़ा योगदान है। Odisha Itihaas के द आइडिया जो इनके इसके पीछे था वो ये था कि उड़ीसा जब बना तो मेहताब जी जो है, the history of Odisha took shape when Mahtab, अच्छा मेहताब जी जब क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 के आसपास जो है अहमदनगर में जो जेल में थे, तब इनको history ऑफ उड़ीसा लिखने का जो है आइडिया आया, ठीक। और मेहताब जी जो थे वो बहुत ही सॉरी फील करते थे कि ये जो फॉरेन हिस्टोरियंस हैं इन्होंने उड़ीसा की जो history लिखी है बहुत ही गलत तरीके से लिखी है। और फिर इन्होंने क्या सोच, इन्होंने ठाना कि चलो मैं लिखूंगा अब history उड़ीसा की, और इसके लिए उन्होंने काफ़ी स्टडी भी किया, जैसे टॉयनबी, गिबन और अदर हिस्टोरियंस की। और फिर इन्होंने ओडिया वर्जन, वर्जन को निकाला history ऑफ उड़ीसा का इन 1948 में, ठीक। उन्होंने कई एक स्पेशल सेशन भी करवाया था Indian, Indian historical record commission in India in Odisha, ठीक। इंडियन हिस्टोरिकल रिकॉर्ड कमीशन की भी एक स्पेशल सेशन भी कराया था उड़ीसा में, ताकि जो है एड्रेस किया जा सके जो भी हिस्टोरिकल इश्यूज हैं। सब लोग बैठे हो, मंथन करो, फिर उस पर बातचीत हो, ये बहुत अच्छा तरीका है। और फ्रॉम द स्टेट और डायलॉग इन्होंने चालू करवाया हिस्टोरियंस और प्रोमिनेंट पीपल का अक्रॉस द स्टेट, ताकि और भी पॉइंट्स निकल के आ सकें। It's a very good exercise, अभी भी होना चाहिए चाहिए। और जो बुक रिलीज़ अभी हुई है वो क्यों important है, देखिए सिंपल सी बात है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है हमारी वो भी अभी उड़ीसा में जो है आपका बीजू जनता दल है पावर में। बीजू जनता दल जो है अभी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी बीजेपी की बहुत सालों दो दशक से जो है पहले अलाई रही है, लेकिन हाल फिलहाल में जो है उड़ीसा में इसका बोलबाला है। और जो इस तरीके की ये बुक्स हैं, history है, इसकी हिंदी में इसको लॉन्च करके अपना जो है पॉलिटिकल थोड़ा सा इनरोड्स बढ़ाने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है, ठीक। वहीं सब यहाँ पे बताया गया। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है शॉर्टेज ऑफ remdesivir. देखिए क्या है कि अभी केसेस कोविड नाइन्टीन के बढ़ गए हैं महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कई जगह पे। तो ये एंटीवायरल जो ड्रग है remdesivir, ये इसकी कमी हो गई है, ठीक। याद रखेंगे क्या है, एंटीवायरल है remdesivir, और जो इसका एक्सपोर्ट पे बैन कर दिया गया। अब देखिए कौन लगाता है एक्सपोर्ट पे प्रोहिबिशन ऑर्डर, कौन लगाता है? डायरेक्टोरेट ऑफ फॉरेन ट्रेड, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत आता है। याद रहेगा, important है, यहीं बीच से क्वेश्चन बना लेगा वो, ठीक है। तो आपको याद रहना चाहिए कि डायरेक्टोरेट ऑफ फॉरेन ट्रेड जो है वो जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत आता है, उसने order prohibiting export of remdesivir लगाया है। और जो भी ए पी आईज लगते हैं एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स इसके प्रोडक्शन में, ठीक, जब तक आगे नोटिस नहीं आता तब तक जो है एक्सपोर्ट प्रोहिबिट है। remdesivir क्या होती है? इंजेक्शन के थ्रू एंटीवायरल है, ये वायरस को रेप्लिकेट होने से रोकती है और ये मैन्युफैक्चर्ड हुई थी 2014 में पहले इबोला को ट्रीट करने के लिए, और उसके बाद सार्स और मिडिल ईस्ट मर्स जो है मतलब कोविड के लिए यूज़ हो रही है 2020 में। और क्लिनिक क्लिनिकल एक्सपीरियंस अगर देखा जाए तो उसने दिखाया है कि जो माइल्डली इल पेशेंट हैं, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक नहीं, जो मतलब माइल्ड मतलब मीडियम मीडियम टाइप से इल हैं, उन पे और अर्ली हॉस्पिटलाइजेशन के ऊपर होता है, उनके ऊपर काफ़ी अच्छा प्रभाव इसका रहता है। लेट अगर यूज़ करोगे आप तो लिटिल इफेक्ट है, ठीक, कम प्रभावशाली होती है। क्राइसिस अभी देखा जाए तो भारत में 11 लाख एक्टिव इन्फेक्शंस अभी महाराष्ट्र में है, जहाँ पे रोज़ करीबन जो है 40 से पचास हज़ार remdesivir वायल्स की ज़रूरत पड़ रही है। और पहले अगर लास्ट ईयर देखा जाए तो तीस हज़ार पीक होता था, आप देख रहे हो आजकल कितना भयंकर हो गया है यार कोविड का, मतलब बहुत ज़्यादा वो दिक्कत हो गई है। और हाइयर डिमांड जो है वो इसलिए भी है क्योंकि केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ गए हैं और मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई जो है वो बढ़े नहीं है, वो वैसे ही वैसे हैं। मध्य प्रदेश ने कंप्लेंट करी कि उसको सिर्फ जो है जितना मांग रहा है उसका आधा मिल रहा है। सत्तर परसेंट प्रोडक्शन जो है वो डाइवर्ट हो रहा है महाराष्ट्र में, तीस परसेंट जो है वो अदर स्टेट पे जा रहा है। मतलब सौ अगर बन रहा है तो सत्तर तो महाराष्ट्र में जा रहा है। डिमांड एंड सप्लाई का मिसमैच हो गया है। दो से तीन महीने पहले अगर देखा जाए तो remdesivir प्रोडक्शन वॉज नेग्लिजिबल, बहुत ही कम था। ऐसा क्यों हुआ था? देखिए क्या हुआ कि पिछले साल दिसंबर में जो सप्लायर और मैन्युफैक्चरर्स थे उनको लगा कि उनके पास बहुत ज़्यादा स्टॉक पाइल आ गया। क्यों? क्योंकि उस समय केसेस गिर गए और इन्होंने बहुत तेज़ी से उस समय बना रहे थे तो डिमांड उस समय उनको लग रहा था ज़्यादा रहेगी तो स्टॉक पाइल बहुत ज़्यादा हो गया। लेकिन केसेस ड्रॉप होने की वजह से नवंबर दिसंबर में जो है रिड्यूस हो गई डिमांड, तो सप्लाई उतनी, तो फिर उन्होंने रोक दिया मैन्युफैक्चरिंग। ठीक, फ्रॉम जनवरी जो है मैन्युफैक्चरिंग जो है वो स्केल डाउन कर दी गई। हेटेरो एक हेल्थ केयर है जो कि इंडिया का लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है remdesivir का, क्या नाम है? हेटेरो, ठीक। और इसने स्केल डाउन प्रोडक्शन अपना कर दिया। और उसके बाद कमला लाइफ साइंसेस जो कि सप्लाईज देता है remdesivir को सप्लाई सिप्ला के लिए, ठीक, सिप्ला को सप्लाई करता है remdesivir कौन? कमला लाइफ साइंसेस। उसने भी स्टॉप कर दिया मैन्युफैक्चरिंग जनवरी में, ठीक। और ये सब स्टॉप हो गया और ज़्यादा से ज़्यादा remdesivir रखी हुई लगी हुई थी। और फिर एकदम से फरवरी में जो क्या हुआ, केसेस बढ़ना स्टार्ट हो गए।
और at we need at least twenty five different raw material. और हमें देखो फरवरी से बढ़ गया, और इतना आसान नहीं कि आप अगले दिन से चालू करो इंडस्ट्री और जो है मैन्युफैक्चरिंग चालू करो बढ़ जाएंगे। करीबन 25 डिफरेंट रॉ मटेरियल लगते हैं, कच्चा माल लगता है remdesivir को बनाने के लिए। अब जो साइकिल है उस from the production to transportation of remdesivir, अब ये कम से कम 20 से 25 दिन लगते हैं इसको प्रोडक्शन करके और ट्रांसपोर्ट होने में, ठीक। अब प्रोडक्शन लास्ट मंथ चालू हुआ तो अब ट्रांसपोर्ट भी हो जाएगा। अब आगे क्या होना है देखो, समझो जो फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट है उसने आ, कहा है कि जितने भी सात मैन्युफैक्चरर्स हैं इंडिया में, उनसे कहा है तुम मैक्सिमम कैपेसिटी अपनी बनाओ, करीबन अड़तीस लाख वायल बनाओ पर पर मंथ, ठीक। तो सबसे ज़्यादा कौन बनाता है? हेटेरो, उसको कहा है साढ़े दस लाख बनाओ। सिप्ला से कहा है, जायडस कैडिला से कहा है, माइलान से कहा है, ठीक। हेटेरो जो है इस समय पैंतीस हज़ार वायल्स पर डे और टू बना रहा है, ठीक। यह हमारा जो है ख़त्म होता है यहाँ पे टॉपिक। अगला जो हमारा टॉपिक है, कई स्थानिक प्रजातियां विलुप्त हो सकती हैं, many endemic species can go exist extinct. क्यों? सीधी सी बात है कि अभी पेरिस क्लाइमेट के हिसाब से हमें हमने जो माना है वो ये है कि जब 2100 आए तो हम कम से कम इंडस्ट्रियल लेवल के, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के टाइम के लेवल से करीबन दो परसेंट ही, दो डिग्री ही हम कम से कम बढ़ें, और कोशिश ये करें कि 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड सेल्सियस ही बढ़ें। लेकिन जो अभी प्रेजेंटली हम चल रहे हैं उसके हिसाब से थ्री डिग्री सेल्सियस हम बढ़ जाएंगे हमारा जो है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन लेवल से। तो ये काफ़ी जो है क्लाइमेट चेंज को बढ़ावा देगा, जिसकी वजह से जो एनिमल्स हैं, जो प्लांट्स हैं और किसी जो एंडेमिक हैं, ठीक, एंडेमिक वाले कौन से होते हैं? जो एक ज्योग्राफिकल लोकेशन में वहीं पे पाए जाते हैं, कहीं और नहीं पाए जाते हैं, उनके साथ में एक्सटिंक्शन होने का बहुत ज़्यादा जो है खतरा है। क्यों? क्योंकि ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रही हैं। ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी होती है? जैसे कि आपका जो है आपका वाटर वेपर भी ग्रीन हाउस गैसेस है, ठीक, सी ओ टू है आपकी ग्रीन हाउस गैसेस, ठीक, एन ओ टू है, एस एफ सिक्स है, एस एफ सिक्स है, सी एफ सिक्स है, है ना, ये सब जो है ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं। सी ओ ग्रीन हाउस गैस नहीं है, कौन, आ, ये कौन सी होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक। तो इनके बढ़ने से बायोलॉजिकल कंजर्वेशन नाम की जर्नल है, उसने बताया है कि प्रेजेंट उस पर क्लाइमेट चेंज होगा, ग्रीन हाउस गैसेस जिस हिसाब से बढ़ रहे हैं, स्थानिक जो एनिमल्स और प्लांट्स हैं उनको काफ़ी खतरा है। आप जान लेते हैं इसमें फैक्ट्स। क्लाइमेट चेंज जो है इसको नेगेटिव तरीके से अफेक्ट करेगा जो नेटिव और एंडेमिक स्पीशीज़ हैं, जो कि किसी एक पर्टिकुलर स्पेस पे ही पाए जाते हैं, प्लेसेस पे भी जाते हैं, ठीक। और इसमें यहाँ पे देखिए ये कह रहा है कि एनालिसिस ये बताता है कि जो भी एंडेमिक स्पेशीज स्पेशीज़ हैं किसी आइलैंड टापू पे, वो चार जो है वो आइलैंड पे and more than four out of five endemic species from mountain. ये कह रहा है जो टापू पे रहती हैं एंडेमिक स्पीशीज़ और जो पहाड़ियों पे रहती हैं एंडेमिक स्पीशीज़, उनके पास विलुप्त होने खतरा ज़्यादा है क्लाइमेट चेंज, सिर्फ क्लाइमेट चेंज की वजह से। समझ में आई बात?
उन्होंने ये कहा है कि अगर पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट वाला जो गोल है वो अचीव नहीं होता है तो ये जो स्पीशीज़ हैं के चांसेस जो है विलुप्त होने के और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। ठीक, जो स्टडी ये बताती है कि ग्लोबल टीम ऑफ साइंटिस्ट हैं उन्होंने एनालाइज किया है 300 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। अब बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट वो जगहें होती हैं जहाँ पे एंडेमिक स्पीशीज़ पाई जाती हैं और जहाँ पर बहुत ज़्यादा संख्या में एनिमल और प्लांट की स्पीशीज़ पाई जाए। ठीक, एक तो एंडेमिक स्पीशीज़ ज़्यादा हो और उसमें भी एनिमल और प्लांट की स्पीशीज़ भी खूब ज़्यादा हो, और ये हॉटस्पॉट जो है लैंड पे भी होता है और सी पे भी होता है, ध्यान रखना। ठीक, तो उन्होंने कहा है कि कई सारे ऐसे जो हॉटस्पॉट हैं वहाँ पे एंडेमिक स्पीशीज़ जो हैं जो यूनिक होते हैं वन ज्योग्राफिक लोकेशन वहाँ के ही हैं, और उन्होंने 300 करीबन किए हैं। और इसमें कह रहे हैं कि जो मतलब जो एंडेमिक स्पीशीज़ हैं उनको खतरा काफ़ी ज़्यादा है विलुप्त होने का। अभी इन्होंने कहा है कि अगर प्लानट इसी तरीके से हीट होता रहा तो थ्री डिग्री सेल्सियस तक जो है बढ़ जाएगा, और इसकी वजह से क्या होगा कि ज़मीन पर करीबन छियासठ परसेंट यानी सिक्सटी सिक्स परसेंट ज़मीन पर, और जो पानी में करीबन जो है हाफ यानी फिफ्टी परसेंट जो है स्पीशीज़ हैं एंडेमिक स्पीशीज़ वो विलुप्त हो जाएंगी। ये कहने का यहाँ पे इन्होंने वो है। ये काफ़ी important फैक्ट्स हैं, मेंस के लिए भी काफ़ी important है। वैसे भी अगर आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए एंडेमिक स्पीशीज़ को सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ पर है, तो वो किससे है, तो क्लाइमेट चेंज से है। और कहाँ ज़्यादा है, तो लैंड पे ज़्यादा है। ठीक, और देखिए माउंटेन पे तो उससे भी ज़्यादा है, और <laughs> टापू पे तो उससे भी ज़्यादा है। क्यों? देखिए अगर आप इसको ऐसे देखो तो पानी में सी में कितना है, फिफ्टी परसेंट हो रहा है। ठीक, लैंड पे कितना है, सिक्सटी सिक्स परसेंट हो रहा है, माउंटेन पे चौरासी परसेंट हो रहा है, और आइलैंड पे तो हंड्रेड परसेंट तक भी एंडेमिक स्पीशीज जो है गायब होने की कगार पे है। समझ हो? तो ऐसे आप इसका एक पैटर्न देख सकते हो। और इसके बाद जो है overall ninety two percent of the land based endemic species और ninety five percent of marine endemic species जो है उनको निगेटिव कॉन्सिक्वेंस फेस करने को मिलेगा अगर तीन डिग्री तक बढ़ जाता है टेम्परेचर। ठीक, और जो करंट पॉलिसीज़ हैं वो दिखलाती हैं कि भैया थ्री डिग्री सेंटीग्रेड तक ही हम पहुंच रहे हैं। हमारा मतलब अगर इसी प्रकार से हम ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन करते रहे क्लाइमेट चेंज इतना होगा। ठीक, एशिया में अगर देखा जाए तो आइलैंड जो है जैसे कि इंडियन ओशियन आइलैंड्स हैं, फिलीपींस है, श्रीलंका है और वेस्टर्न घाट्स है हमारा, यहाँ पे काफ़ी नुकसान होगा एंडेमिक प्लांट्स का। ठीक, due to climate change by twenty fifty ऐसा कहा जा रहा है। और ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन जो है वो बढ़ रहे हैं, और प्लेसेस लाइक कैरेबियन आइलैंड्स, ठीक, आपने वेस्ट इंडीज़ का नाम सुना होगा, मडागास्कर जो अफ्रीका में है, और जो है श्रीलंका, यहाँ पे एंडेमिक प्लांट्स जो है एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। Most of the endemic plant जो है वो एक्सटिंक्ट विलुप्त हो जाएंगे दो हज़ार पचास तक। ठीक, अगर क्लाइमेट चेंज जो है ऑल्टर करता है हैबिटेट, जहाँ मतलब जहाँ पे वो रहते हैं, जहाँ पे उनका निवास है, तो भी वो लोग परमानेंट एक्सटिंक्शन के जो है करीब आ जाएंगे, विलुप्त हो जाएंगे स्थायी रूप से। ठीक, ट्रॉपिक्स जो है, अब देखो जैसे आपका विषुवत रेखा होती है, फिर यहाँ पे देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, यानी कि मकर रेखा, कर्क रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा जो है, कर्क रेखा मकर रेखा के बीच में ये क्या होता है, ट्रॉपिक्स यानी उष्णकटिबंधीय जो एरियाज हैं वो वो ज़्यादा वल्नरेबल हैं। ठीक, उनको ज़्यादा खतरा है। With over sixty percent of tropical endemic species जो है, करीबन साठ परसेंट जो ट्रॉपिकल एंडेमिक स्पीशीज़ यानी कि उष्णकटिबंधीय स्थानिक जो प्रजातियां हैं वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगी क्लाइमेट चेंज, सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज की वजह से। ठीक, लेकिन अगर कंट्रियां अपने उत्सर्जन को रोकती हैं, ऐसा कि पेरिस एग्रीमेंट जो है के हिसाब से, तो कई सारी एंडेमिक स्पीशीज़ जो है वो सर्वाइव कर जाएंगी, ऐसा विश्लेषण में पाया गया है। एंडेमिक स्पीशीज़ कौन सी होती हैं जो ये मतलब जो मतलब किसी एक geographical लोकेशन में ही सिर्फ पाई जाए तो उनको बोला जाएगा एंडेमिक स्पीशीज़। और आइकॉनिक एनिमल और प्लांट्स होते हैं ये। एंडेमिक स्पीशीज़ को क्लाइमेट चेंज से बहुत खतरा है। कुछ बता दे रहा हूँ यहाँ पे एग्जांपल है, जैसे कि लेमूर्स, ठीक, इनकी फ़ोटो आपको देखना पड़ेगा गूगल करके। ये आपके मेडागास्कर में पाए जाते हैं, स्नो लेपर्ड हिमालयाज़ में पाए जाते हैं, और मेडिसिनल प्लांट्स जैसे कि लाइकन लोबारिया पिंडेरेंसिस, ठीक, पिंडार नाम से एक रिवर भी है, ध्यान है ना, ठीक, लाइकन लोबारिया पिंडेरेंसिस, ठीक है। और लाइकन किससे किससे मिलके बनता है बताइए ये कमेंट करके, और जिससे कि अर्थराइटिस यानी कि गठिया बाई का जो है वो किया जाता है, एलिविएट किया जाता है गठिया बाई को। तो हमें इसका क्या प्रभाव होगा, what will be the impact of it, कि जो स्टडी ये बताती है कि एक्सटिंक्शन रिस्क जो है क्लाइमेट चेंज का, ज्योग्राफिकल रेयर स्पीशीज़ का आइलैंड पे वो आठ गुना ज़्यादा है अगर आप किसी मेनलैंड रीजन से देखें तो। ठीक, मतलब ज़मीन मेनलैंड अगर आप देखा जाए जगहों से आइलैंड पे आठ गुना ज़्यादा जो है एक्सटिंक्शन का खतरा है। और ज्योग्राफिकल रेयरिटी जो होती है स्पीशीज़ की, make them global value of nature, मतलब प्राकृतिक वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है स्थानिक जो स्पीशीज़ हैं। स्पीशीज़ जो है ये अब खुद से मूव नहीं हो पाती आसानी से, ठीक, और उनको एक फेवरेबल environment चाहिए होता है, वहीं पे रहते हैं, अदरवाइज़ ये एक्सटिंक्शन हो जाती है। मतलब ये है कि टेम्परेचर बढ़ रहा है तो ये उन टेम्परेचर पे चले, उन जगहों पे चले जाएं जहाँ पे टेम्परेचर इनके अनुकूल हो, तो ऐसा नहीं होता है इन, इन स्थानिक प्रजातियों के द्वारा। इसीलिए जो है ये एक्सटिंक्ट के एक्सटिंक्शन होने का खतरा इनमें ज़्यादा होता है। ठीक, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार टॉपिक था, यहाँ पे ख़त्म होता है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका, अच्छा आप लोग से क्वेश्चन ये है कि भारत में बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स कौन कहाँ कहाँ पे है। ठीक, चार जगहों पे बता दे रहा हूँ मैं, और बस आप लोग को इसको जो है मैप पे उतारना है। Freedom of navigation of operation, ठीक, यूएस नेवी ने अभी बताया है कि भारत के एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में, अच्छा जैसे ये आपका है बेस लाइन, ठीक, ये बेस लाइन है। इसके बाद जो है पहले जो बारह नॉटिकल माइल होता है वो होता है टेरिटोरियल वाटर्स। फिर उसके बाद इसी जुड़ा हुआ जो है बारह अगर आप जोड़ लो और तो इन टोटल अगर देखा जाए तो बारह और इन टोटल देखा जाए तो चौबीस नॉटिकल माइल तक क्या होता है कॉन्टिगुअस जोन। और यहीं से अगर आप ऐसे जाओ पूरा तो ये पूरा जो है ये 200 नॉटिकल माइल ये कहलाता है एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। ठीक, ये अनक्लॉज के अंतर्गत होता है United Nation convention of law law on seas करके जो है ये अनक्लॉज होता है। इसके ज़रिए, इसके अंतर्गत ये सब माने जाते हैं ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स। और इसके अंतर्गत जो है भारत ये कहता है कि अगर आप यहाँ पे आ रहे हो, यहाँ से गुजर रहे हो तो आप हमसे पहले से परमिशन लो। लेकिन यूएस ने कहा देखो भैया ऐसा है, इंटरनेशनल लॉ के अनुसार हमें ये पता है कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है तो हमने वहीं किया है और इसलिए हमने कोई भी लॉ तोड़ा हुआ नहीं है, तो इसलिए हमको ना समझाओ। ठीक, तो अब देखो पहले ट्रंप से काफ़ी ज़्यादा हमारी क्लोजनेस जो थी, अब नया एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ पे आ गया यूएस में, तो वो अपना जो है अपनी भाव दिखा रहा है। तो उस चक्कर में उसने अभी ये दिखाया है कि हम हम घूम घूम सकते हैं अपने अनुसार। और सबसे बड़ा सेवेंथ फ्लीट सेवेंथ फ्लीट लेके आया था, समझ रहे हो, यूएस का सबसे बड़ा नेवल वो है सेवेंथ फ्लीट। तो काफ़ी मतलब नाराज़गी दिखाई अपनी न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड बता रहा हूँ, <laughs> न्यू दिल्ली ने कहा है कि आपको प्रायर हमसे पूछना चाहिए था, तब इसमें आप आना चाहिए था आपको। और लक्षद्वीप के वेस्ट में ये लोग घूमे हैं, ठीक, लक्षद्वीप है तो ये यहाँ पे इसके करीबन जो है घूम रहे थे लोग, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन कर रहे थे। तो यूएस नेवी ने बताया सात अप्रैल को सेवन फ्लीट को लेके आए थे, जिस और कौन सा ये था, यूएसएस जॉन पॉल जोन्स। ठीक, उन्होंने कहा था कि हमने अपना नेविगेशनल राइट को किया है, 130 नॉटिकल माइल हम दूर थे, पश्चिम में थे लक्षद्वीप आइलैंड के, और जो कि इनसाइड ऑफ इंडिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है। और हमने रिक्वेस्ट इसलिए नहीं की क्योंकि इंटरनेशनल लॉ के अनुसार हम कंसिस्टेंट हैं, हमने कोई लॉ तोड़ा वोड़ा नहीं है। और इंडिया ये कह रहा था कि तुम्हें प्रायर कंसेंट लेना चाहिए अगर कोई तुम मिलिट्री एक्सरसाइज करते हो, कोई मनूवर कर रहे हो, ठीक, और या फिर कोई कॉन्टिनेंटल शेल्फ में हमारे निकल रहे हो, तो तुम एक claim inconsistent with the international law. वो यूएस ने कहा कि अगर इंडिया ऐसा कह रहा है तो इंटरनेशनल लॉ के अनुसार ये सही नहीं है। ठीक, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन जो है वो अपहेल्ड करता है जो राइट्स हैं, अधिकार हैं, हमारी स्वतंत्रता है और लॉफुल यूज़ है सी का इंटरनेशनल लॉ के अनुसार। इसलिए जो है इंडिया की जो ये क्लेम है ये निराधार है, ये कहने का मतलब है। फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन क्या होता है, ये इन्वॉल्व करता है कि पैसेजेस हम मतलब उससे गुजर सकते हैं, ठीक है, मतलब सी में अपना जा आ सकते हैं। ये यही चीज़ जो है यूएसए पहले जब ट्रंप के टाइम पे साउथ चाइना सी में दिखाता था, ठीक है, और conducted by the US Navy through claim water claim by the coastal nation as their exclusive territory. अब देखो नेवी के थ्रू भी जा सकते हैं और ऊपर हवा में भी जा सकते हैं, समझ रहे हो। तो अकॉर्डिंग टू यूएस के डिपार्टमेंट ऑफ defence है, उन्होंने कहा है कि एफ ओ एन प्रोग्राम जो है ये हमारा 40 साल से है और इससे यूनाइटेड स्टेट्स की पॉलिसी ऑफ एक्सरसाइजिंग असर्टिंग, मतलब ये दिखाता है कि हम नेविगेशन का हमें अधिकार है, हम स्वतंत्र हैं और हम ओवर फ्लाइट राइट्स, समझ रहे हो। ये मतलब ये भी है कि ऐसे नहीं सिर्फ पानी के रास्ते, हवा के रास्ते भी उन जगहों से हम जाने का अधिकार रखते हैं as per the international law. अब जो सेवन फ्लीट है देख रहे हो, खतरनाक वाली है ये, US navy forward deployed fleet है ये। फॉरवर्ड डिप्लॉयड मतलब एग्रेसिव उसमें रहती है ये, और इसमें किसी भी समय जो है 50 से 70 शिप होते हैं, सबमरीन होती है, 150 एयरक्राफ्ट होते हैं, 20,000 सेलर्स होते हैं, ठीक। और इसमें इसको हेड कौन, कमांड कौन करता है, 3 स्टार नेवी ऑफिसर। आपको ई ई जेड के बारे में बता दिया, United Nation Convention of for Law of the Sea जो है उसके अनुसार ई ई जी जो है एक ऐसा क्षेत्र होता है जो टेरिटोरियल जो सी है, ठीक, उसके बगल में होता है और subject to specific legal regime, ठीक, under which the rights and jurisdiction of the coastal state. जो कोस्टल स्टेट है यहाँ पे, जैसे कोस्टल स्टेट तटीय राज्य कौन था, हमारा भारत है, तो उसके अधिकार और उसका जो है इसमें जुरिस्डिक्शन होता है। और the right and freedom of other states are governed by relevant provisions of the convention. अब ये कह रहा है जो कन्वेंशन है उन क्लॉज वाला, उसके द्वारा जो है राज्य और उनके क्या अधिकार होंगे, क्या स्वतंत्रता होगी, इस, इस कन्वेंशन के द्वारा जो है उसको निर्धारित किया जाता है, शासित किया जाता है, ठीक। और इंडिया के टेरिटोरियल वाटर और continental shelf exclusive economic zone and other maritime zone act 1976, ये पूरा एक्ट का नाम है, समझ रहे हो। इंडियन इंडिया टेरिटोरियल वाटर, भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र, महाद्वीपीय शेल्फ, विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र और अन्य समुद्री क्षेत्र अधिनियम 1976 के अनुसार भारत का ईज्ड, ठीक है ना, भारत का जो ई ई ई जेड जो है, exclusive economic zone of India जो है, ये एरिया है beyond adjacent to the territorial water, जो मैंने आपको बताया था बेस लाइन, बेस लाइन से जो है टेरिटोरियल वाटर 12 नॉटिकल माइल तक होता है, ठीक, वहाँ तक। और limit of such zone is 200 nautical mile from the base line, ये बेस लाइन थी, ठीक, समझ में आ गया। और हमारा अगला जो सेक्शन है उसका नाम है कॉमन ias पीसेस, हमारा फेवरेट सेक्शन होता है, क्यों? क्योंकि आखिरी में पढ़ने के बाद हम ये समझते हैं कि किस तरीके से हमें क्वेश्चन को वहाँ पे सॉल्व करना चाहिए एलिमिनेशन मेथड के थ्रू, और जो है कैसे हम विदाउट डर, मतलब बिना डरे जो है हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए।
ज्योतिबा फूले जी से संबंधित आज देखो दो हो गई आपका, एक तो पहले ओडिशा history संबंधित हम लोग ने एक पर्सनालिटी पढ़ी, अब ये अगला क्वेश्चन है ज्योतिबा राव फूले से संबंधित पर्सनालिटी का हिस्टोरिक history में काफ़ी क्वेश्चन पूछ रहा है तो इसलिए डाला है। देखिए तेरह अप्रैल को इनका बर्थ एनिवर्सरी होती है। देखिए गलत है स्टेटमेंट, ट्रू पूछा गया तो पहला अगर गलत हो गया तो ये गलत, ये गलत, ये गलत, बी ऑप्शन हो जाएगा। फिर भी हम देख लेते हैं। और महात्मा फूले जो है ये मतलब शिक्षा, महिलाओं की शिक्षा के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने महाराष्ट्र में सत्यशोधक समाज भी बनाया था। दोनों स्टेटमेंट सही है। पहला वाला स्टेटमेंट गलत है। ग्यारह अप्रैल को एक्चुअली इनका बर्थ बर्थ एनिवर्सरी होती है। ये सोशल जो ईविल है, सामाजिक बुराइयां हैं, जैसे कि कास्ट सिस्टम, अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता, इसके खिलाफ काम करते थे। इन्होंने पहला स्कूल खोला था गर्ल्स के लिए अठारह सौ अड़तालीस में पुणे में, ठीक। और सत्यशोधक समाज यानी कि ट्रुथ सीकर society भी महाराष्ट्र में इन्होंने फाउंड की थी। किन्होंने? ज्योतिबा ज्योतिबा राव फूले जी ने, ठीक। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन से संबंधित, ऑनलाइन विवाद समाधान। अब ये विवाद क्या है? जुडिशरी वाले, एक तरीके का ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की बात हो रही है, मतलब कोर्ट के बाहर सेटलमेंट वाली बात हो रही है, तो ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन हो सकता है। नीति आयोग ने इसको लॉन्च किया है अभी, online dispute resolution handbook in India. अब फॉल्स पूछा जा रहा है, ध्यान रखना, ठीक। और जो नई हैंडबुक है इसमें लॉन्च करी गई, ये आपके किसके कोलैबोरेशन के द्वारा, किसके किसके बीच में, आगामी और ओमदियार नेटवर्क इंडिया के द्वारा। क्या स्टेटमेंट सही है गलत बताइए, गलत पूछा गया है। और हैंडबुक जो थी इसको लॉन्च किया गया ऐसे बोबड़े जी के द्वारा, तो देखिए बोबड़े जी के द्वारा नहीं किया गया है, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जो है उनके द्वारा किया गया है, इसीलिए थर्ड स्टेटमेंट गलत है और सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक। बाकी देखिए ये भी सही था, नीति आयोग ने एक अपना first of of its kind online dispute resolution handbook निकाली है, आगामी और ओमिदियार नेटवर्क इंडिया के द्वारा ये निकाला गया है, ठीक। डी वाई चंद्रचूड़ जी ने जो है लॉन्च किया है। इसमें देखिए यही है कि जो आपका समाधान किया जाएगा या अदालत के बाहर विवादों का समाधान प्रदान करेगा, विशिष्ट विशेष रूप से छोटे और मध्यम मूल्यों मूल्यों के मामले में, ठीक। और इसमें देखा जाए तो ICICI bank, Ashoka innovators for the public, tri legal, Dalberg और द्वार, ये सब सपोर्ट करेंगे इस इनिशिएटिव को। इसी प्रकार से हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग पसंद आता है प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट जरूर करिए जो भी मैंने क्वेश्चन पूछे उसका आंसर। और अगर आप लोग को हमारे साथ पेड ग्रुप में जुड़ना है तो UPSC 2021 और EPFO 2020 का Complete Paid Group भी चल रहा है और जो है टेस्ट सीरीज भी चल रही है। अगर आप लोग ज्वाइन करना है तो eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। तब तक चलिए आप लोग से मुलाकात कल सुबह फिर होगी गर्म प्याली के साथ में। तब तक आप लोग से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।